हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे आप सब लोग? सब ठीक? पढ़ाई कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? तो आपने लास्ट पिक्चर, लास्ट वाला वीडियो देख लिया था, अच्छे से देखा था, समझ लिया था उसमें। तो बताओ हम लोग ने क्या क्या डिस्कस किया था पिछले वीडियो में? हम लोग ने डिस्कस किया था वाइब्रेटिंग लॉस का, बहुत अच्छे से देख लिया था कि जो स्ट्रिंग में वाइब्रेशन होते हैं उसके लॉस क्या क्या थे, एन किसके प्रोपोर्शनल है, एन किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, सब हम लोग ने डिस्कस कर लिया था। अगर वो आप लोग वीडियो नहीं देख रहे हो तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि जाइए उस वीडियो को देख लीजिए, दो की स्पीड में देखिए, लेकिन देख के आ जाइए। पहले के दस मिनट देख लोगे तो भी आपका बेनिफिशियल होगा, ये लेक्चर आपको और अच्छे से समझ में आएगा। अभी मैं ऐसे क्यों बोल रहा हूँ कि ये लेक्चर और अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि जो लॉज हम लोग ने पिछले लेक्चर में किए थे उन्हीं लॉ को हम लोग वेरीफाई करने वाले। क्या करने वाले? वेरीफाई करने वाले with the help of sonometer, with the help of sonometer. तो Sonometer एक ऐसा एक्सपेरिमेंट है, एक ऐसा डिवाइस है जिसमें हम लोग ये जो लॉज हम लोग ने किए थे उन लॉज को हम लोग वेरीफाई करेंगे। क्या करेंगे? वेरीफाई करेंगे। ओके, तो चलिए, अगर आप लोग वीडियो पे नए हो तो सबसे पहले क्या करोगे, सब्सक्राइब कर लोगे, लाइक कर दोगे वीडियो को, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दोगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। बुक पेंसिल पेन निकाल लीजिए, टॉपिक लगा लीजिए। टॉपिक क्या है आज का हमारा? Sonometer. चलिए तो देखो Sonometer लगा लेते हैं टॉपिक, और डायग्राम है हमारा कुछ, उसका कंस्ट्रक्शन आपको समझना है, तो वो सब हम लोग धीरे धीरे Sonometer, ठीक है, स्पेलिंग में देख लूँ एक बार, सोनो, ओके, ओ Sonometer, ठीक है। अभी Sonometer का मैं डायग्राम निकाल रहा हूँ, तो वीडियो फिर से मैं अभी पॉज करके फिर अभी डायग्राम निकाल के आपके सामने जस्ट एक ऐसे रहा। तो ये देखिए डायग्राम, मैंने आपके टेक्स्ट बुक से डायग्राम साइड व्यू बनाया है, ठीक है। आपके बुक में थ्री डी व्यू दिखाया है, मैंने उसका साइड व्यू बनाया है और उसको अच्छे से अभी एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ मैं। ये आपको क्या दिख रहा है? ट्विनिंग फोक दिख रहा है। ये एक हुक, ये दूसरा हुक, दूसरे हुक से क्या है, ये स्लॉटेड वेटेड लगा है। स्लॉटेड वेट मतलब जैसे आप लोग जिम में जाते हो ना, पहले पाँच किलो रखा, फिर दस किलो रखा, फिर बीस किलो रखा, तो एक एक वेट क्या करते हो, ऐड करते हो। तो इसमें भी हम लोग एक एक वेट निकाल सकते हैं, एक एक वेट ऐड कर सकते हैं। ये हो गई हमारी स्ट्रिंग, ये हो गए हमारे दो पिलर ब्रिजेस हो गए हमारे पास, ठीक है, जिसके ऊपर हम लोग ने एक छोटा सा पेपर का टुकड़ा रखा है, ठीक है। और यहाँ पर हमारे पास ट्विनिंग फोक आ गई, ये हमारे पास साउंड बॉक्स आ गया, ये हमारे पास ये साउंड बीट्स आते हैं, ये इसको हम लोग अभी डिटेल में देखेंगे। और इसको हम लोग ने एक टेबल के ऊपर रखा है, ठीक है। ये हो गया हमारा नॉर्मल ओवरव्यू। अब इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में डिटेल में पढ़ते हैं कि Sonometer है क्या, Sonometer का कंस्ट्रक्शन क्या है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा पढ़ते हैं, Sonometer को समझते हैं, फिर उसके बाद में वेरीफाई करेंगे लॉज कौन कौन से तीन लॉ हमारे देखे हैं, स्ट्रिंग का, लेंथ का, टेंशन का और मास पर यूनिट लेंथ का, ठीक है, ये तीन देखने हैं। तो सबसे पहले देखो, और sonometer consisted of a hollow rectangular wooden box called sound box. तो हमने देखा साउंड बॉक्स बोला जाता है, जिसमें मैंने दो होल बना दिए बीच में।
The sound box is used to make a larger mass of air vibrate so that the sound produced by the vibrating string, metal wire in this case, get amplified. अब ये क्यों बनाया गया है दो होल्स, ताकि अपने जो साउंड है उनकी डेंसिटीज़ की वजह से हमें साउंड जो प्रॉपर जो वाइब्रेशन हो स्ट्रिंग में, जो स्ट्रिंग कैसे लिए हम लोग ने स्टील की ली है, ठीक है, स्ट्रिंग मेटल वायर ली है। मेटल वायर में जब वो वाइब्रेट हो तो हमें वाइब्रेशन अच्छे से सुनाई दे, सुनाई दे साउंड बॉक्स में से। आगे the same principle is applied in stringed instrument such as violin, guitar, tanpura etcetera. तो यही प्रिंसिपल, इसी प्रिंसिपल को हम लोग गिटार बजाते हैं तो गिटार में भी देखो एक होल होता है, उसी की वजह से हमारी आवाज़ अच्छे से, बेस अच्छे से आता है। वायलिन देखोगे तो वायलिन में भी गैप्स होते हैं आप लोग, और तानपुरा देखोगे तो उसमें भी, तो सब में कुछ ना कुछ हमारा साउंड बॉक्स जैसा स्ट्रक्चर होता है, जिसकी वजह से हमारी आवाज़ अच्छे से, जो हमारे हम लोग स्ट्रिंग, जो हमारा धागा होता है, जो हमारी बोलते हैं ना जो तार होते हैं तार, उन तार को जब आप लोग आराम से परफेक्ट मूव करोगे दबा दबा के एक एक फ्रिक्वेंसी से, तो हमारे सुर अच्छे से निकलते हैं। सुर मतलब सा रे गा मा पा ऐसे अच्छे से निकलते हैं, ठीक है, जो आप लोग देखते हो। आगे there are two bridges P and Q along the width of the box which can be moved parallel to the length of the box. A metal wire of uniform cross section runs along the length of the box over the bridges. तो अभी हमारे पास ये जो ए बी मैंने लिखा है, ठीक है, ये पी क्यू, ये हमारे क्या है, दो ब्रिजेस है। उन ब्रिजेस के ऊपर हम लोग ने क्या किया है, मेटल का क्या किया है, मेटल का ये जो वायर है उसको हम लोग ने लगा दिया है। ओके, आगे देखते क्या बोला गया है। और ये क्या कर सकते हैं हम लोग, पैरेलली शिफ्ट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं हम लोग, पैरेलली आगे पीछे कर सकते हैं। आगे, if it is it is fixed at one end and its other end passes over a pulley, a hanger with suitable slotted weight can be attached to a free end of the wire. अगर हमने माना कि हमारा एक एंड फिक्स्ड है, ठीक है, तो हम लोग ने क्या किया, उसमें हम लोग ने एक स्लॉटेड वेट दिखा लगा दिया है। स्लॉटेड वेट लगाने की वजह से हम लोग क्या कर सकते हैं, स्ट्रिंग में टेंशन बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, कुछ भी हम लोग कर सकते हैं। ओके, कौन से एंड में लगाएंगे स्लॉटेड वेट, जो एंड हमारा फ्री होगा। By changing the weight the tension in the wire can be varied. जो मैंने आपको बताया, वायर का टेंशन हम लोग क्या कर सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं। The movable bridge allow us to change the vibrating length A B of the wire. ये जो मैंने ए बी लिखा है, ये क्या हो गया हमारे पास, यहाँ पर मैं अच्छे से लिख देता हूँ। ये हो गया पी ब्रिज, ये हो गया क्यू ब्रिज, ठीक है, ये हो गया ए से लेके बी तक की हमारी लेंथ, ए से लेके बी तक की हमारी क्या हो गई, लेंथ हो गई। अभी हम लोग क्या करेंगे, इस ब्रिज को मूव करते हुए, इस ब्रिज को हम लोग मूव करेंगे तो ये लेंथ क्या होगी हमारी, आगे पीछे चेंज हो सकती है। ये लेंथ क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा, अगर हम लोग ने लेंथ चेंज की तो हमारी फ्रीक्वेंसी, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाएगी। क्या चेंज हो जाएगी हमारी, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाएगी। ओके, आगे डायग्राम दिया है, डायग्राम के नीचे देखो क्या बोला गया है। ये क्या है, एक्सपेरिमेंटल सेटअप है, एक्सपेरिमेंटल सेटअप है। If a wire is plugged at one point midway between the bridges, the transverse wave are produced in the wire. ठीक है, क्या किया हम लोग ने यहाँ पर बीच में से फिर से वही कहानी, कौन सी कहानी, यहाँ पर हमारे पास दो फिक्स्ड एंड है, यहाँ पर हम लोग ने इसको क्या किया, मूव किया, यहाँ से खींचा और उसको छोड़ दिया, तो क्या करेगा यहाँ पर वाइब्रेशन क्रिएट करने लगेगा। क्या करेगा, वाइब्रेशन क्रिएट करने लगेगा। और हमारे ट्रांसवर्स वेव स्ट्रिंग में क्या ट्रैवल करेगा, अपना ट्रांसवर्स वेव ट्रैवल करेगा। आगे Stationary waves are produced, correct, between the two bridges due to reflection of transverse wave at the bridge and their superposition. ठीक है, तो अभी हम लोग ने क्या देख रहे हैं, हमारा जो भी वाइब्रेशन होगा वो सिर्फ यहाँ पर ए और बी के बीच में ही होगा। ये जो दो ब्रिजेस है इनके बीच में ही होगा हमारा वाइब्रेशन, इन्हीं दो ब्रिजेस के बीच में हमारा वाइब्रेशन होगा। और आपको मैं बता दूं, ट्विनिंग फोक का फ्रीक्वेंसी और इस लेंथ का फ्रीक्वेंसी सेम हो जाए तो इसका मतलब क्या होता है, हमें मैक्सिमम एम्पलीट्यूड मिलता है। जब भी हमें मैक्सिमम एम्पलीट्यूड मिलेगा, ये जो मैंने आपको ऐसा छोटा सा ऐसा दिखाया ना, ये जो पेपर है, जो क्लिप है, ये क्या करेगा, गिर जाएगा जब हमारी रेजोनेंस अच्छी हो जाएगी। अभी देखो आगे लिखा गया है, मैं राइट हूँ कि नहीं अभी पता चल जाएगा। Thus portion A B of the wire between the two bridges P and Q is vibrating length. Wire can also be made to vibrate by holding a vibrating tuning fork near it. ठीक है, अभी हम लोग हाथ से खींच के भी वाइब्रेशन प्रोड्यूस कर सकते हैं। ट्विनिंग फोक, अभी ट्विनिंग फोक बहुत तरीके की होती है, आपको बड़ी ट्विनिंग फोक भी मिलेगी, छोटी भी मिलेगी, उससे छोटी भी मिलेगी, उससे छोटी भी मिलेगी। हर एक ट्विनिंग फोक का फ्रीक्वेंसी यहाँ पर अगर मैं मान लूँ इसकी 100 है, इसकी 200 है, इसकी 400 है, इसकी 1000 है, ऐसे अलग अलग आपको ट्विनिंग फोक के सेट्स आपको मिल जाते हैं, जिसमें से एक बार आपने ऐसा मारा टंग तो ऐसा बजती रहती है, वाइब्रेट करती रहती है, आप उसको फील कर सकते हो। ऐसा मारा टंग करके ऐसा बजी जाएगी। एक बार उसको खाली क्या करना, हिट करना है सॉलिड पे, सॉलिड पे हिट करोगे तो वो वाइब्रेट करना चालू कर देगी। ऐसे मार के वाइब्रेट करके स्ट्रिंग के पास लाओगे तो वो भी क्या करेगी, वाइब्रेट करना चालू कर देगी। आगे आगे क्या बोला गया है देखते हैं हम लोग, आगे क्या बोला गया है। आगे हमें बोल दिया गया है the frequency of vibration is then same as that of the tuning fork. तो फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन और ट्विनिंग फोर्क का फ्रीक्वेंसी अगर सेम हुआ, if the frequency happens to be one of the natural frequency of the wire and the standing wave with larger amplitude are set up in the wire since the two vibrates in resonance. ठीक है, तो मैंने आपको पहले बता दिया था, अगर फ्रीक्वेंसी बार एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी जो हम लोग ने दी है और फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी अगर सेम हो गई, external frequency and fundamental frequency, शब्दों को अच्छे से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ, नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो हम लोग बोलते हैं फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी और जो ट्विनिंग फोर्स की वजह से फ्रीक्वेंसी दे रहे हैं अगर वो सेम हो गई तो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड हमें मिलता है। मैक्सिमम एम्पलीट्यूड मिलेगा तो ये जो हम लोग ने इसके ऊपर जो क्लिप रखा है, जो पेपर का एक टुकड़ा रखा है, वो क्या करेगा, नीचे गिर जाएगा। आगे बढ़ते देखो क्या बोला गया है, इफ द फ्रीक्वेंसी हैपेंस, ये हो गया हमारा पढ़ के। To identify the resonance a small piece of paper, वही मैंने बोला है, ये देखो आपको ये जो छोटा सा ऐसा ये दिख रहा है ए शेप, ए शेप का, ठीक है, वो क्या किया हम लोग ने, नोन एज राइडर, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, राइडर बोलते हैं, ठीक है। R is placed over the wire at the point in the middle of the length of A B, तो कहाँ पर रखा हम लोग ने, ए बी के बीच में रखा है। आगे आगे कहाँ गया हमारा, as determined by the position of the bridge P and Q. If the frequency of the tuning fork and the fundamental mode of vibration of the wire matches, this is achieved by adjusting the length AB of the wire using bridges P and Q. तो ये हम लोग क्या करते हैं, अचीव करते हैं, ठीक है, डिस्टेंस वेरी करके, लेंथ वेरी करके हम लोग अचीव करते हैं। The paper rider happens to be at the size of the wire, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, अभी मैं आपको बताता हूँ सिंपल शब्दों में। Sonometer can be use to verify laws of vibrating string. तो अभी देखो यहाँ पर बताया क्या गया है लास्ट पैराग्राफ में। लास्ट पैराग्राफ में क्या बोला गया है, सॉरी, हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग इस स्ट्रिंग की लेंथ को ऐसे सेट करेंगे, ऐसे सेट करेंगे कि हमारा जो पेपर, ये राइडर जो है आर, जिसको हम लोग ने पेपर बोला है, वो क्या करेगा, बराबर एंटी नोड। अभी यहाँ पर क्या देखो, यहाँ पर दो फिक्स्ड ऑपरेटर है, यहाँ पर मेरा नोड बन गया, यहाँ पर नोड बन गया, यहाँ पर जहाँ पर मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी होती है, जहाँ पर मैक्सिमम एम्पलीट्यूड, सॉरी, जहाँ पर हमारा मैक्सिमम एम्पलीट्यूड होगा वहाँ पर हमारा एंटी नोड बनेगा। तो हमें ऐसे ये सेट करना है, ए बी की लेंथ और ये ब्रिजेस ऐसे सेट करने हैं कि जो हमारा ये राइडर है वो बराबर एंटी नोड पे आए और जैसे ही वो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड पे मिलेगा तो वो क्या करेगा, टपक करके उड़ के नीचे गिर जाएगा। क्या करेगा, टपक करके उड़ के नीचे गिर जाएगा। और अब ये Sonometer हम लोग क्यों यूज़ करेंगे, लॉज को वेरीफाई करने के लिए। क्या करेंगे, वेरीफाई करेंगे हम लोग laws of, laws of vibrating string, vibrating string को, ठीक है। यही हम लोग यूज़ करने वाले Sonometer का यूजेस, ठीक है। अभी आप लोग इसके बहुत सारे यूजेस और देख सकते हो, ठीक है। हमारे बुक में जितना बताया था, इसका कंस्ट्रक्शन इंपॉर्टेंट है, कंस्ट्रक्शन देख लो। आपको पिछले साल तक ये टॉपिक नहीं था, इस साल इसको इंट्रोड्यूस किया गया है। तो अभी हम लोग देखो क्या क्या वेरीफाई करने वाले हैं। अभी हम लोग यहाँ पर उससे पहले इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि इसमें भी हमें सिर्फ फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी वाला ही, सिंगल लूप वाला ही फार्मूला यूज़ करना है। कौन सा formula, n is equals to one upon two L under root T upon M. कौन सा formula, n is equals to under root one upon two L under root T upon M, ठीक है। यही वाला फार्मूला यूज़ करना है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का। क्यू यहाँ पर फर्स्ट हार्मोनिक की क्यों ले रहे हैं, फंडामेंटल हार्मोनिक की क्यों ले रहे हैं, फर्स्ट ओवरटोन क्यों नहीं ले रहे। अगर हम लोग फर्स्ट ओवरटोन ले तो आपको पता है फर्स्ट ओवरटोन कैसे बनेगा, ऐसे बनेगा, ठीक है। फर्स्ट ओवरटोन ऐसे बनेगा मतलब हमारे पास दो एंटी नोड बनेंगे, सॉरी दो एंटी नोड बने हमारे पास। तो दो एंटी नोड बनने की वजह से यहाँ पर हमारे पास नोड बनेगा, तो उसी नोड पे हमारा क्या करेगा, पेपर आके बैठ जाएगा। पेपर आके अगर वहाँ पर बैठ गया तो हमारा पेपर कभी उछेगा ही नहीं, बाहर निकलेगा ही नहीं। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सिर्फ फर्स्ट हार्मोनिक ही प्रेजेंट करते हैं। अभी ओवरटोन क्या होता है, ओवरटोन फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी या फिर फर्स्ट हार्मोनिक से ज़्यादा होता है, ठीक है। ओवरटोन क्या होता है, ग्रेटर होता है फर्स्ट हार्मोनिक या फिर first overtone, first fundamental frequency से, ठीक है। ओवरटोन बोल रहा हूँ, फर्स्ट फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी से या फिर फर्स्ट हार्मोनिक से ज़्यादा वाला फ्रीक्वेंसी जो भी होता है वो उसे हम फर्स्ट ओवरटोन बोल देते हैं। ये सारी बातें हम लोग ने पहले बहुत अच्छे से डिस्कस कर लिया, तो इसको बार बार डिस्कस करके हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करते। अभी हम लोग कौन सा फॉर्मूला यूज़ करने वाले, एन इज इक्वल्स टू, याद करो, n is equals to one upon two L under root T upon M. तो हम लोग ने कौन कौन से लॉ देखे थे, तो सबसे पहले लॉ हम लोग ने देखा था n is proportional to one upon L. पहला लॉ देखा था लॉ ऑफ लेंथ। क्या था लॉ ऑफ लेंथ, कि भैया fundamental frequency is inversely proportional to the लेंथ ऑफ द वायर, जहाँ पर अपना वेव्स बनने वाला है, करेक्ट, यही था हमारा। अगर मैं इसको ऐसे लिखूँ, इसको मैं यहाँ पर लिख दूँ कि N into L is proportional to one, या फिर मैं बोलूँ इसको कि एन एल ये किसके बराबर है, कांस्टेंट के बराबर है। अभी बोलने का मतलब समझो, ठीक है, जज मत करो, बोलने का मतलब अच्छे से समझ में आना चाहिए आपको। अगर मैं बोलूँ कि मेरी फ्रीक्वेंसी एन वन है, इसको मैंने बोल दिया कि वो 200 हर्ट्ज़ है, ठीक है, और मैंने लेंथ बोल दिया, ये आप लोग कैलकुलेशन वाला पार्ट भी कर सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पर रैंडम वैल्यू ले रहा हूँ और उसको आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। जब हमारे पास 200 हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी होगी तो उसकी लेंथ होगी 0.5, कितनी होगी उसकी लेंथ, 0.5 होगी। तो हमें, तो हमें उसका क्या मिल जाएगा, उसका जो हमें वेवलेंथ ये हमें जो मिल रहा है उसका अगर मैं बोलूँ कि टाइम बोलो या फिर यहाँ पर कांस्टेंट जो आएगा वो आएगा यहाँ पर कैलकुलेशन करने के बाद में 0 पॉइंट, या फिर आप लोग यहाँ पर बोल दो कि यहाँ पर कुछ 88 आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर फिर यहाँ पर एन टू ले लिया मैंने, फ्रीक्वेंसी क्या की इंक्रीज़ कर दी, 400 हर्ट्ज़ कर दी। 400 हर्ट्ज़ करने के बाद में क्या कर रहे हैं हम लोग, लेंथ को क्या कर रहे हैं, वेरी कर रहे हैं, लेंथ अपने आप वेरी हो रही है। लेंथ वेरी क्यों कर रहे हैं, लेंथ वेरी ताकि हमें रेजोनेंस मिले, रेजोनेंस मिले तब जाके हमारा ये राइडर जो है वो उछल के बाहर की तरफ आ जाएगा। तो यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ पर हमें लेंथ, यहाँ पर हम लोगों ने फ्रीक्वेंसी बढ़ा दिया। अब यहाँ पर देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, यहाँ पर फ्रीक्वेंसी बढ़ा दिया तो लेंथ क्या हो जाएगी हमारी, कम हो जाएगी। लेंथ क्या हो जाएगी हमारी, कम हो जाएगी। तो 0.4 मिला हमें, 0.4 हमारी लेंथ हो गई। एन टू अगर मैंने बोला, एन टू अगर बोला कि ये 60 हर्ट्ज़ हो गई, 600 हर्ट्ज़ हो गई सॉरी, तो एल टू हमारी और कम हो जाएगी, एल टू हमारी, एल यहाँ पर टू, यहाँ पर थ्री, क्या हो जाएगी, और कम हो जाएगी। बोलने का मतलब समझो, जितने जितने प्रोपोर्शन से हमारी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी उतना ही प्रोपोर्शन से हमारी लेंथ कम होगी। बातों को समझ रहे हो, उतना ही प्रोपोर्शन से अपनी लेंथ कम होगी, जितने ही जितने प्रोपोर्शन से अपनी लेंथ कम होगी उतने ही प्रोपोर्शन से अपनी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी। इसको उल्टा भी समझ सकते हो, जितने प्रोपोर्शन से अपनी लेंथ इंक्रीज होगी, समझो बातों को अच्छे से सुनना, जितने प्रोपोर्शन से अपनी लेंथ इंक्रीज होगी उतने ही प्रोपोर्शन से अपनी फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होगी। इसका मतलब उन बोल सकते हैं कि भैया ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का जो चक्कर है वो किसके साथ है, लेंथ के साथ तो है ही, कि लेंथ को अगर हम लोगों ने कम ज़्यादा किया तो हमारी फंडा फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कम ज़्यादा होगी। फिर इसका आप लोग अगर जब वैल्यू निकाल लोगे, इसकी जब आप लोग वैल्यू निकाल लोगे तो आपको एक ऐसी वैल्यूज़ मिलेगी, ठीक है, जो कि क्या देगी हमें, ऑलमोस्ट यहाँ पर कांस्टेंट वैल्यू देगी। यहाँ पर पॉइंट वन पॉइंट टू का डिफरेंस होगा, यहाँ पर जो भी हमें वैल्यूज़ मिलेगी, ठीक है, इनका जो रेशियो हमें मिलेगा कि कितने प्रोपोर्शन से चेंज हो रहे हैं, वो प्रोपोर्शन क्या होगा, ऑलमोस्ट कांस्टेंट होगा। बातों को समझो, यहाँ पर क्या होगा, ऑलमोस्ट क्या होगा, कांस्टेंट होगा, ठीक है, क्या होगा, कांस्टेंट होगा। इसलिए उन्होंने क्या बोल दिया गया है कि N one L one is equal to constant ठीक है, ये सब वैल्यूज़ क्या होगी अपनी कांस्टेंट होगी। तो आप लोग ऐसे बोल सकते हो कि N one L one, N two L two या फिर एन थ्री एल थ्री, ये सारी वैल्यूज़ क्या देगी हमें, कांस्टेंट वैल्यू देगी। क्या देगी हमें, कांस्टेंट वैल्यू देगी। यहाँ पर मैंने पहले लिख दिया, समझो बातों को समझ में आ रहा है, बातें समझ रहे हो पक्का, ठीक है। तो Sonometer में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अलग अलग ट्विनिंग फोक लेंगे, अलग अलग ट्विनिंग फोक की अलग अलग फ्रिक्वेंसी होगी, अलग अलग फ्रिक्वेंसी होगी। क्या करेंगे, टपक मारेंगे, उसको लाके यहाँ पर रखेंगे, देखेंगे भैया कि हमारा ये राइडर जो है वो उछल के गिर रहा है कि नहीं। जब वो उछल के गिरेगा और क्या करेंगे हम लोग, उसका पहले तो हम लोग लाके रखेंगे, पटंग करके मारेंगे और यहाँ पर लाके रखेंगे, देखेंगे कि वाइब्रेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। उस हिसाब से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ब्रिजेस को एडजस्ट करेंगे। ब्रिजेस को ऐसे एडजस्ट करेंगे कि अपना राइडर क्या करना चाहिए, मैक्सिमम एम्पलीट्यूड पे आना चाहिए और उठा के गिर जाना चाहिए। जैसे वो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड पे आ जाएगा तो यहाँ पर अपने पास एक स्केल होगी, यहाँ पर क्या होगी, अपने पास स्केल होगी। उस स्केल के हिसाब से अपन यहाँ पर देख लेंगे कि हमारी लेंथ क्या थी स्ट्रिंग की, क्या थी हमारी लेंथ स्ट्रिंग की। समझ में आ रही है बातें, समझ गई? तो पहला लॉ हम लोग ऐसे वेरीफाई कर सकते हैं, पक्का, सच्ची बोलो। चलो समझ में आ गया। और बहुत सारी थ्योरी दी है, आप लोग रीड कर सकते हो। मैं आपको थ्योरी रीड करके बोर नहीं करना चाहता, तो आप लोग अच्छे से देख लेना, पढ़ लेना एक बार थ्योरी को। आगे देखते हैं सेकेंड लॉ कैसे वेरीफाई करेंगे। क्या मैंने बोला, सेकेंड लॉ कैसे वेरीफाई करेंगे। सेकेंड लॉ में देखो क्या बोला गया है, सेकेंड लॉ अच्छे से सुनना। सेकेंड लॉ हमारे बुक में क्या बोला गया है, verification of second law of vibration of string. तो सेकेंड लॉ क्या था, सेकेंड लॉ यही था ना, N law of string, law of law of tension sorry is क्या था, फॉर्मूला लिख लो यहाँ पर, N is equals to one upon two L under root T upon M. N is directly proportional to root of square root of T, square of square root of T, correct है। ये अपना क्या था, लॉ था। क्या था ये अपना लॉ था। एक मिनट रुक जाता है, गाड़ी वाले को जाने देते हैं, गाड़ी जाओ भैया वक्का फटाफट चलेगा ही क्या। चलो तो यहाँ पर सुनो क्या बोला मैंने, N fundamental frequency is directly proportional to the square root of square root of T. तो अभी देखो हमारे बुक में क्या बोल दिया गया है, इसका रेशियो, इसका रेशियो अगर मैं इसको ऐसे लिखूँ, कैसे लिखूँ इसको, अगर मैं अगर इसको मैं ऐसे लिखूँ कि एन डिवाइडेड बाय टी, ये हमें क्या देगा, कांस्टेंट वैल्यू देगा। ये हमें क्या देगा, कांस्टेंट वैल्यू। मल्टीप्लिकेशन में था, नीचे डिवीजन में लेके आ गए। तो इनका रेशियो, इसका मतलब यहाँ पर स्क्वायर रूट के हिसाब से कि हम लोग टेंशन क्या करेंगे, यहाँ पर टेंशन की वैल्यू क्या करेंगे, चेंज करेंगे। क्या करेंगे, टेंशन की वैल्यू हम लोग चेंज करेंगे। टेंशन की वैल्यू कैसे चेंज करेंगे, यहाँ पर ये स्लॉटेड वेट जो है, यहाँ पर ये जो स्लॉटेड वेट है इसको हम लोग कम ज़्यादा करेंगे। क्या करेंगे, इसको हम लोग कम ज़्यादा। जैसे आप लोग स्लॉटेड वेट को कम ज़्यादा करोगे, सेम कॉन्सेप्ट हम लोग लगाएंगे कि जैसे हमारा फ्रीक्वेंसी चेंज होगा हम लोग टेंशन आगे पीछे करेंगे, जैसे टेंशन इंक्रीज डिक्रीज होगा हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, स्ट्रिंग की फ्रीक्वेंसी, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या करेगी, अगर एकदम टाइट वायर है तो उसमें वेव बनेगी क्या, एकदम टाइट वायर है वेव बन जाएगी, इतू इतू सी बनेगी। अगर हम लोगों ने थोड़ा ढीला रखा तो वेव बन जाएगी, और थोड़ा सा ढीला रखा तो और बड़ी बड़ी वेव बन जाएगी। बातें समझ में आ रही है? एकदम खींच के पकड़ के रखा है, खींच के पकड़ के रखा है, उसको हम लोग टिंग टिंग कर रहे हो, हो रही है क्या, हो रही है क्या, नहीं हो रही है, तो वो ढीला कर दिया। अभी देखो अभी हो रही है आराम से, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, और थोड़ा कर दिया तो और बड़ा बड़ा वेव बन रहा है।
समझ में आ रही है बात? तो यही है, जितने प्रोपोर्शन से स्क्वायर रूट के टेंशन के प्रोपोर्शन से ये होगा हमारा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल में, वही हमें क्या देगा, हर बार कांस्टेंट वैल्यू देगा। इसका मतलब अगर आपको फ्रीक्वेंसी चेंज करनी है तो आपको टेंशन भी मेंटेन रखना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, टेंशन भी रखना पड़ेगा प्रोपोर्शन में। कैसे प्रोपोर्शन में, स्क्वायर रूट के, स्क्वायर रूट के प्रोपोर्शन में। स्क्वायर रूट मतलब हाफ के प्रोपोर्शन में रखना पड़ेगा। इसको टी रेस टू हाफ भी आप लोग बोल सकते हो, ठीक है, स्क्वायर रूट है। तो आपको ये सब बातें याद रखनी है। तो ऐसे हम लोग डिटरमाइन कर सकते हैं, जैसे हम लोग ने अलग अलग वैल्यूज़ ली थी, यहाँ पर भी आप लोग बोल सकते हो एन वन टेंशन चेंज किया T one is equal to N two, फिर टेंशन किया चेंज टी टू, ऐसे हमारा टेंशन टी टू चेंज होता रहेगा। ये हमें क्या देगा, कांस्टेंट एक रेशियो देगा, कांस्टेंट एक क्या देगा, वैल्यूज़ देगा। क्या देगा, कांस्टेंट एक वैल्यूज़ देगा कि भैया अगर तुम टेंशन चेंज करते हो तो उसके प्रोपोर्शन में फ्रीक्वेंसी चेंज होनी ही होनी है, चेंज होनी ही होनी है। और उल्टी बातें अगर समझे हम कि अगर आपने फ्रीक्वेंसी बराबर रखी है, मैक्सिमम चाहिए, तो उस प्रोपोर्शन से अपना टेंशन भी आपको मेंटेन रखना पड़ेगा। समझ में आ रही है बातों, समझ में आ रही है बातें? इसके आगे वाला पार्ट, इसके आगे वाला पार्ट, ये लॉ समझ में आ गया, इजी लॉ था, छोटा सा लॉ है अपने बुक में भी, इसको रीड कर लेना तो आपको बातें समझ में आ जाएगी, ठीक है। कोई बात अगर मैं मिस कर दूँ तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि सर आपने ये मिस कर दिया। लेकिन आप लोगों को मैं बार बार बोलता हूँ कि टेक्स्ट बुक रीड कर लेना। थर्ड लॉ क्या था, थर्ड वेरिफिकेशन लॉ, कि N is directly proportional to, sorry inversely proportional to root of M. M क्या था हमारा, linear mass density, linear density, sorry linear density, और इसको हम लोग क्या बोलते थे, mass per unit length, mass per unit length, okay. अभी यहाँ पर देखो मास पर यूनिट लेंथ, इसको हम लोग ने अच्छे से डिस्कस कर लिया था। इसको भी कैसे डिस्कस करेंगे, ये हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन में, तो एन इंटू रूट एम किसके प्रोपोर्शनल में होगा, कांस्टेंट देगा। इसका मतलब यह मास का string per unit length, per unit length मतलब जब भी इसका मास, मास मतलब स्ट्रिंग का मास जितना हल्का लोगे उतना अच्छा होगा, उसके बाद में जितनी लेंथ उसकी प्रोपोर्शनैलिटी में रहेगी, ठीक है, मास इन दोनों का ratio, mass per unit length का रेशियो प्रॉपर रखा और उसके अंडर रूट में वैल्यूज, स्क्वायर रूट की वैल्यूज प्रॉपर रखी, तो उसी हिसाब से अपनी फ्रीक्वेंसीज भी वेरी करेगी। क्या करेगी, वेरी करेगी। लेकिन इन दोनों का अगर अपने प्रोपोर्शन देखा, इन दोनों का क्या किया प्रोपोर्शन देखा, उसी प्रोपोर्शन में अगर हम लोग ने वैल्यूज़ देखी, रेशियोज देखे, तो रेशियो हमें क्या मिलेंगे, ऑलमोस्ट प्रैक्टिकल है, परफॉर्मेंस है, तो इसमें कुछ एरर्स आएंगे, थोड़ी बहुत एरर्स आएंगे, लेकिन हमें क्या मिलेगी, वैल्यूज़ कांस्टेंट मिलेगी। क्या मिलेगी, कांस्टेंट मिलेगी। बोलने का मतलब ये है, अगर ये वैल्यू बढ़ेगी तो ये वैल्यू घटेगी, ये वैल्यू बढ़ेगी तो ये वैल्यू घटेगी। समझ में आ रहा है क्या बढ़ रहा है क्या घट रहा है? अगर इन दोनों को प्रोपोर्शनल में बढ़ाया तो हमें कांस्टेंट वैल्यू, कांस्टेंट रेशियो मिल जाएगा। क्या मिलेगा, कांस्टेंट रेशियो मिल जाएगा। तो इसको भी आप लोग ऐसे लिख सकते हो, N one root of M one is equals to N two root of M two is equals to constant. मतलब ये भी वैल्यूज़ मुझे क्या देगी, कांस्टेंट वैल्यूज़ देगी। बातें क्लियर हुई पक्का? इसको मैं ज़्यादा क्यों नहीं खींच रहा हूँ, क्योंकि पूरा थियरी वाला पार्ट है, ये आप लोग खुद से भी कर लोगे, ये आप लोग खुद से भी कर लोगे, ठीक, पक्का बात, सच्ची।
ठीक है, चलो तो अभी आपको पता है, जब ये सारे पहले, पहले वाला वीडियो मैंने क्या बोला था देखने के लिए कि अगर मैंने पहला लॉ यूज़ किया तो पहला लॉ कौन सा था, N is inversely proportional to L। जब ये लॉ यूज़ करते तो हमारा कांस्टेंट क्या होता था, टी एंड एम, एम मतलब मास पर यूनिट लेंथ क्या होता था, कांस्टेंट होता था, करेक्ट। उसके बाद में जब हम लोग ने सेकंड लॉ देखा, N is inversely is directly proportional to square root of T, जब हम लोग ये लॉ यूज़ करते हैं तो अभी हमारा कांस्टेंट क्या होता है, एल एंड एम क्या होता था, कांस्टेंट होता था, करेक्ट है। उसके बाद में लास्ट वाला लॉ यूज़ करते थे inversely proportional to root of M, तो इसमें क्या होता था, टी एंड क्या है, टी एंड एल क्या होता था हमारा कांस्टेंट होता था। ये सारी बातें भी हमें कंसिडर करनी है, ये सारी बातें भी हमें क्या करनी है, कंसिडरेशन में रखनी है। तो ऐसे हम लोग वेरीफाई कर सकते हैं तीनों लॉ को with using sonometer, using sonometer को। ओके, तो Sonometer क्या करता है, कैलकुलेट करता है अननोन फ्रीक्वेंसीज को भी क्या कर सकता है वो कैलकुलेट कर सकता है। ओके, अननोन फ्रीक्वेंसी को क्या कर सकता है वो कैलकुलेट कर सकता है। अगर अभी तक, अभी तक अगर आप वीडियो देख रहे हो तो कॉन्ग्रेचुलेशन, आपको ये टॉपिक बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। मैं और एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि जाके एक बार टेक्स्ट बुक पढ़ लीजिए। Sonometer का कंस्ट्रक्शन हम लोग ने देख लिया था, सिर्फ हम लोग ने थ्योरी किसका नहीं देखा, हम लोग ने जो लॉज है उसमें जो थ्योरीज दी है मैंने वर्डिंग्स में आपको बता दी है। आप खाली एक बार जाके अब भी रीड कर लोगे तो दस मिनट लगेगा, कल रीड करोगे तो बीस मिनट लगेगा, और परसों रीड करोगे तो कुछ नहीं समझेगा, जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि जाके अभी रीड टेक्स्ट बुक में जाके थ्योरी रीड कर लो, verification of first law, second law, third law, ताकि आपको अच्छी तरीके से क्लियर हो जाए, वो बात आपके दिमाग में बैठ जाए। ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगी अभी तक आप देख रहे हो तो लाइक करना मत भूलना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, बाय।